अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। डियर व्यूअर्स, आज का हमारा टॉपिक है BUN test यानी कि blood urea nitrogen test. और डियर व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम ये भी देखेंगे, मैं आपको ये भी समझाऊंगा कि किस तरह से BUN को कैलकुलेट किया जाता है यूरिया से। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी स्टेप मिस मत कीजिएगा, वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखिएगा ताकि आपको समझ सकें इस चीज़ को। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं अपना topic BUN test. Dear viewer, सबसे पहले हम ये समझेंगे कि BUN यानी कि blood urea nitrogen है क्या। तो BUN की जब हम बात करते हैं तो BUN में मौजूद हम नाइट्रोजन की बात करते हैं जो कि यूरिया का एक बहुत अहम हिस्सा होता है। इस BUN test की मदद से हम बहुत आसानी से पता लगा लेते हैं कि खून में मौजूद नाइट्रोजन की मिकदार कितनी है। और डियर व्यूअर्स, एक यूरिया के मॉलिक्यूल में दो एटम्स मौजूद होते हैं नाइट्रोजन के, और ज़्यादातर या आम तौर पर लेबॉर्ट्रीज़ में जब यूरिया का टेस्ट किया जाता है तो इसको रिपोर्ट किया जाता है BUN में, और इसका जो यूनिट होता है तो वो होता है मिलीग्राम पर डेसीलीटर। आप लोगों को पता होगा कि यूरिया एक वेस्ट प्रोडक्ट है और जब नाइट्रोजन इस यूरिया का दोस्त बन जाता है, हिस्सा बन जाता है, तो ये नाइट्रोजन भी जिस्म के लिए फिर एक वेस्ट प्रोडक्ट बन जाता है और इसका निकलना जिस्म से बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि ये भी जिस्म के लिए बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है। डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि तशख़ीसी अहमियत क्या है BUN test की। तो जैसे कि हम लोग को पता है कि जब हम BUN का टेस्ट करते हैं तो BUN के टेस्ट टेस्ट में नाइट्रोजन का पता खून में लगाने के साथ साथ हमें यूरिया का पता भी अच्छे से चल जाता है, यानी दोनों चीज़ों का पता हमें चल जाता है कि नाइट्रोजन की मिकदार खून में कितनी है और यूरिया की मिकदार कितनी है खून में। BUN test की मदद से हमें ये पता चल जाता है कि गुर्दे किस तरह से काम कर रहे हैं और इस टेस्ट की मदद से हमें जिगर के काम करने का भी पता चल जाता है कि वो ठीक काम कर रहा है या वो ठीक काम नहीं कर रहा। BUN test की मदद से हम गुर्दे की बीमारियों का भी पता लगा सकते हैं और BUN test की मदद से हम डायलिसिस का पता भी लगा सकते हैं कि डायलिसिस जो मरीज़ का हुआ है तो वो कामयाब है या नहीं, उससे मिकदार कम हुई है नाइट्रोजन की और यूरिया की कि नहीं। BUN test की मदद से हम उन मरीज़ों में गुर्दे की बीमारियों का पता भी लगा सकते हैं जो कि पहले से इलाज पर होते हैं, दवाइयों पर होते हैं। तो ये देखने के लिए कि उन दवाइयों का असर हुआ है कि नहीं हुआ, तो ऐसे मरीज़ों में BUN test जो है वो बहुत अहमियत का हामिल होता है। डियर व्यूअर्स, रेफरेंस रेंज या नॉर्मल रेंज पर अगर हम बात करें कि खून में इसकी नॉर्मल मिकदार कितनी होती है तो इसकी नॉर्मल मिकदार है सात से लेकर बीस मिलीग्राम पर डेसीलीटर तक। अगर हम बात करें कि खून का नमूना किस बोतल में लिया जाता है तो तीन से पाँच एम एल का ब्लड लिया जाता है, जेल टॉप ट्यूब में सेंट्रीफ्यूज किया जाता है, सीरम निकाला जाता है और फिर एडवांस मशीनरी पर टेस्ट को रन किया जाता है। डियर व्यूअर्स, अभी सबसे अहम हिस्सा आ गया है और वो है कि किस तरह से हम BUN को कैलकुलेट करते हैं। तो इसका प्रोसीजर क्या है। सबसे पहले आप मरीज़ का जब सीरम निकालते हो तो आप यूरिया के किट से मरीज़ के सीरम में यूरिया टेस्ट करोगे। आपके पास यूरिया का जो रिजल्ट आएगा आप उसे तकसीम कर दोगे दो अशारिया चौदह पर। दो अशारिया चौदह पर यूरिया के रिजल्ट को तकसीम करने के बाद जो नतीजा आपके पास आएगा वो आपका blood urea nitrogen यानी कि BUN होगा। मिसाल के तौर पर अगर आप यूरिया का टेस्ट करते हो और उसका नतीजा 40 आता है तो उसे आप तकसीम कर दो दो अशारिया चौदह पर, तो आपके पास रिज़ल्ट आएगा अठारह अशारिया छः जो कि आपका BUN होगा। डियर व्यूअर्स, अभी आप लोग शक में पड़ गए होंगे कि ये दो अशारिया चौदह आया कहाँ से। तो डियर व्यूअर्स, ये मैं अभी आपको समझाता हूँ कि ये कहाँ से आया। यूरिया का जो एक मॉलिक्यूल होता है तो उसमें नाइट्रोजन के दो एटम्स मौजूद होते हैं। यूरिया का जो मॉलिक्यूल होता है उसका मॉलिक्यूलर वेट होता है 60 और जो नाइट्रोजन के दो एटम्स मौजूद होते हैं तो उनका मॉलिक्यूलर वेट होता है 28। अभी आप इस यूरिया के जो मॉलिक्यूलर वेट है 60, इसको आप तकसीम कर दें नाइट्रोजन के दो एटम्स के मॉलिक्यूलर वेट पर जो कि बनता है 28, तो इसको तकसीम करने के बाद जो नतीजा आपके पास आएगा वो आपका होगा BUN जो कि बनता है दो अशारिया चौदह। तो आप जब भी blood urea nitrogen का टेस्ट करना चाहो और उसको कैलकुलेट करना चाहो तो सबसे पहले आप यूरिया का टेस्ट करोगे, यूरिया का जो नतीजा आएगा उसे आप दो अशारिया चौदह पे तकसीम करोगे तो आपके पास जो नतीजा आएगा वो आपका BUN होगा। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि वो कौन सी मेडिकल कंडीशंस हैं जिसमें BUN का लेवल खून में बुलंद हो जाता है। तो सबसे पहले नंबर पर है अगर गुर्दों में ट्यूमर हो, गुर्दे की बीमारी हो, गुर्दे काम करना छोड़ दें, दिल काम करना छोड़ दे, या अगर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग हो रही है, या फिर अगर यूरिनरी ट्रैक्ट में कोई बंदिश है या कुछ एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल है, ज़्यादा प्रोटीन अगर खुराक में ले लिया जाए, या अगर मरीज़ जल जाए, या अगर मरीज़ को एडिसन्स की बीमारी है, या फिर अगर सिवियर इन्फेक्शन हो जाए बैक्टीरियल, तो उसकी वजह से भी जो BUN है तो उसका लेवल खून में बुलंद हो जाता है। अभी उन मेडिकल कंडीशंस पर बात करेंगे जिसमें BUN का लेवल खून में नॉर्मल से भी कम हो जाता है। तो उसमें है malnutrition, severe liver disease, coeliac disease, या फिर अल्कोहल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए और प्रेगनेंसी में भी BUN का लेवल जो है वो खून में कम हो जाता है। Thank you so much dear viewers for watching MLT Hub with kamran. उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।